जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, BrahMos Missile के सक्सेस के बारे में आप सब लोगों को पता ही होगा। हाल ही में BrahMos Missile के एक्सपोर्ट को लेके भी India और रशिया के बीच में बड़े बातचीत हो चुका है। जल्द ही BrahMos मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने के लिए तैयार भी कर लिया जाएगा, लेकिन उससे पहले सुनने को आ रहा है कि इसी महीने के अंदर India द्वारा Brahmos Missile के कई सारे और टेस्ट किया जा सकता है, जिसे आप लोग सीरियल ऑफ टेस्ट या फिर बंच ऑफ टेस्ट भी कह सकते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो के पहले हिस्से में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Brahmos Missile के कौन कौन सा वर्जन का टेस्ट कब कब किया जाएगा और इतने सारे टेस्टों के पीछे असल रीजन है क्या। जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में मैं आप लोगों को India का नया डॉक्ट्रिन ऑफेंसिव डिफेंस के बारे में बताऊंगा, जिसे लेके अब India खुली तौर से आगे बढ़ रहा है। मतलब आने वाले समय में India और अपेक्षा नहीं करेगा कि दुश्मन हमला करे और उसके बाद जवाब दिया जाए, बल्कि हमला की संभावनाएं होने से पहले ही भारत द्वारा उस संभावना को ही खत्म कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, आप में से कई लोगों का बहुत दिनों से शिकायत है कि उन तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंचता है, और अगर आप लोग हर एक वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ लिंक के द्वारा टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और वीडियो अपलोड होते ही आप लोगों तक हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। दोस्तों, China के साथ टेंशन के दरमियान DRDO के तरफ से बीते कुछ महीनों में कई सारे existing और न्यू मिसाइलों का परीक्षण किया गया है, जिनमें supersonic BrahMos मिसाइलों के अलावा hypersonic Shaurya missile और सबसोनिक निर्भय जैसे आधुनिक मिसाइल भी शामिल था। DRDO के इन परीक्षणों के बाद अब तीनों सर्विसेज के तरफ से Brahmos Missile को लेके एक बहुत बड़ा फायर ड्रिल किया जाएगा, जिनमें तीनों सर्विसेज के तरफ से Brahmos Missile के कैपेबिलिटीज को परखने के लिए और इसके परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए कई सीरीज का ये टेस्ट होगा। दोस्तों, माना जा रहा है कि इस महीने के आखिरी हफ्ते में, मतलब November के लास्ट वीक में इन मिसाइलों का परीक्षण किया जाएगा। दोस्तों, ये सारे के सारे परीक्षण DRDO और फोर्सेस के अलग अलग टेस्ट रेंज में होगा। दोस्तों, Brahmos Missile के बारे में आप सब लोगों को पता ही होगा, ये दुनिया का एकमात्र supersonic मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल है। मतलब इसे किसी भी प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है, चाहे वो समुद्र के ऊपर तैरने वाला जहाज हो या समुद्र के नीचे तैरने वाला सबमरीन हो। और हाल ही में DRDO की तरफ से इन मिसाइलों को और उन्नत करते हुए इसके रेंज को भी साढ़े चार सौ किलोमीटर तक बढ़ाया गया है। भारत एमटीसीआर के मेंबर बनने से पहले भारत और रशिया द्वारा ज्वाइंटली इन मिसाइलों को दो सौ नब्बे किलोमीटर रेंज तक बनाया गया था, लेकिन एमटीसीआर के मेंबर बनने के बाद भारत की तरफ से मिसाइलों में थोड़ा बहुत तब्दीली करते हुए इसके साढ़े चार सौ किलोमीटर रेंज तक अपग्रेडेशन कर लिया गया है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इसका जो एक्सटेंडेड रेंज मिसाइल है ये छह सौ से आठ सौ किलोमीटर रेंज तक होगा और जल्द ही उन मिसाइलों को लेके भी बड़ी खुशखबरी आ सकता है। दोस्तों, Brahmos मिसाइलों के हाल ही में बहुत सारे परीक्षण हुआ है, जिनमें आप लोगों को यह भी पता होगा कि इन मिसाइलों को लेकर एयरफोर्स द्वारा किस तरीके के चार हजार किलोमीटर दूर तक उड़ान भर के टारगेट को हिट किया गया। एयरफोर्स के तरफ से इन मिसाइलों को परीक्षण करने के लिए Sukhoi 30 MKI जैसे एयरक्राफ्टों का सहारा लिया गया और पंजाब से टेक ऑफ करते हुए बे ऑफ बंगाल के अंदर टारगेट को हिट किया गया। एयरफोर्स के ये सक्सेस ये भी दर्शाता है कि साउथ India में तंजावुर बेस में सुखोई 30 एमकेआई के साथ जो BrahMos मिसाइलों का डिप्लॉयमेंट किया गया है, ये आने वाले समय में Indian Ocean के अंदर India के डोमिनेंस को और मजबूत करेगा। जबकि China के साथ झड़प बढ़ने के तुरंत बाद ही India द्वारा Brahmos मिसाइलों के साथ लैस हुए सुखोई 30 एमकेआई को China के बॉर्डर के नजदीक भी डिप्लॉय किया गया था ताकि China की तरफ से अगर कोई भी हिमाकत किया जाता है तो उसे तुरंत जवाब दिया जा पाए। इवन इसके अलावा हाल ही में आप लोग ये भी सुने होंगे कि Indian Ocean के अंदर इंडियन नेवी के आईएनएस चेन्नई द्वारा भी BrahMos Missile का एक सक्सेसफुल परीक्षण किया गया था। दोस्तों ये BrahMos Missile के शिप लॉन्च वर्जन था जिसे आप land attack anti ship cruise missile भी कह सकते हैं। और दोस्तों अब DRDO की तरफ से इन मिसाइलों को खाली एक्सपोर्ट करने के लिए फोकस नहीं किया जा रहा है, बल्कि DRDO इन मिसाइलों के बेस के ऊपर और एक आधुनिक hypersonic missile को बनाने के तरफ भी आगे बढ़ रहा है, जो इससे भी घातक और इससे आधुनिक मिसाइल होगा। फिलहाल एक्सपोर्ट के नीति को लेकर जिन बातों का खुलासा हुआ है उनके तहत माना जा रहा है कि BrahMos Missile के सबसे पहले कस्टमर फिलीपीन बन सकता है, जबकि फिलीपीन के अलावा बहुत सारे ऐसे देश है जो BrahMos मिसाइलों को खरीदने के लिए इंटरेस्टेड है, जिनमें वियतनाम, इंडोनेशिया जैसे साउथ ईस्ट एशिया के देश के अलावा दक्षिण अमेरिकी देश और कुछ अफ्रीकी देश भी है जो इन मिसाइलों को खरीद सकता है। दोस्तों अब चलिए जानते हैं India का नया डॉक्ट्रिन ऑफेंसिव डिफेंस के बारे में। दोस्तों कुछ साल पहले India के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, मतलब श्री अजीत डोभाल जी के मशहूर इंटरव्यू के बारे में आप सुने ही होंगे, जहां पे उनके तरफ से पहली बार ऑफेंसिव डिफेंस रणनीति के बारे में बात किया गया था। दोस्तों ऑफेंसिव डिफेंस एक ऐसा नया रणनीति है जो शायद ही India जैसे देश की तरफ से पहले कभी इस्तेमाल किया गया होगा। दोस्तों चलिए फिलहाल जानते हैं India का अभी तक का वॉर स्ट्रेटेजी क्या था। दोस्तों India को दुनिया में सबसे शांतिपूर्ण देश माना जाता है। ना ही India अब तक कभी भी किसी देश के ऊपर पहले आक्रमण किया है और ना ही कभी India आने वाले समय में ऐसा कुछ करेगा। इवन India द्वारा परमाणु हथियारों का परीक्षण करने के तुरंत बाद ही कह दिया गया था कि India कभी भी परमाणु हथियार ऐसे किसी भी देश के ऊपर इस्तेमाल नहीं करेगा जिनके पास परमाणु हथियार नहीं है। इवन India के तरफ से यह भी बताया गया कि India कभी भी परमाणु हथियारों का इस्तेमाल पहले नहीं करेगा। मतलब India खाली उसी सिचुएशन में परमाणु हथियारों का इस्तेमाल करेगा जब India के ऊपर ऐसा कोई हथियार से हमला होता है। तो कुल मिला के इससे आप लोग समझ सकते होंगे कि India शांतिपूर्ण तरीके से दुनिया में अपने एग्जिस्टेंस को बरकरार रखना चाहता है। India दुनिया में बहुत ही पावरफुल देश है। आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों के मामले में ही India इतना ज्यादा पावरफुल है कि आसानी से किसी भी देश को नक्शे से मिटा सकता है। पर दोस्तों फिर भी कुछ कमजोर देशों की तरफ से आए दिन India के ऊपर हमला करने का प्रयास किया जाता है। एग्जाम्पल के रूप में आप Pakistan को ही देख ले, चार लड़ाई हारने के बावजूद और इकोनॉमिकली लगभग खत्म होने के कगार पे आने के बावजूद आए दिन Pakistan के तरफ से भारत के ऊपर आतंकी हमले करने का कोशिश किया जाता है और भारत को लड़ाई के लिए उकसाने का भी प्रयास किया जाता है। और दोस्तों इसके पीछे असल कारण है India का ये पुराने रणनीति, और इसीलिए ही Pakistan का ये हिम्मत बढ़ता है और आए दिन Pakistan भारत के साथ उलझने का भी प्रयास करता है, क्योंकि उसे पता है India कभी भी पहल करते हुए हमला नहीं करेगा और ना ही India Pakistan को हराने के बाद उससे हासिल किया हुआ जमीन के ऊपर कब्जा रखेगा। पर दोस्तों इस बार India का जो ऑफेंसिव डिफेंस रणनीति है वो ऐसा रणनीति है जो India के ऊपर आंख उठाने वाले हर एक आंख को पहले से ही कुचलने का बंदोबस्त करेगा।
मतलब ये रणनीति के तहत इंडिया अब किसी देश के ऊपर पहले हमला तो नहीं करेगा, लेकिन अगर कोई देश हमला करने का सोचेगा भी तो उसका हमला करने से पहले ही उसके सोच को कुचल दिया जाएगा। मतलब इंडिया के ऊपर चाहे आतंकी हमले हो या फिर डायरेक्ट हमले, इंडिया अपने इंटेलिजेंस सोर्सेस का इस्तेमाल करते हुए पहले ही उसका पता लगाएगा और दुश्मन के हमले को अंजाम देने से पहले ही उन हमले के रणनीतियों को तबाह किया जाएगा। और दोस्तों, ये एक ऐसा रणनीति है जिसे आप डायरेक्टली ऑफेंसिव भी नहीं कह सकते या फिर डायरेक्ट डिफेंसिव भी नहीं कह सकते। डिफेंसिव रणनीति के तहत खाली बचाव किया जाता है, लेकिन ऑफेंसिव रणनीति के तहत पहले पहल करते हुए हमला किया जाता है। और ये दोनों रणनीतियों के बीच का है क्योंकि आप अपने डिफेंस के लिए ही थोड़ा बहुत ऑफेंस करेंगे। दोस्तों, एग्जाम्पल के रूप में हाल ही के दिनों में आप लोग सर्जिकल स्ट्राइक और बालाकोट एयर स्ट्राइक जैसे घटनाओं के बारे में सुन चुके होंगे। इवन गलवान घाटी के घटना के बाद आप दक्षिणी पेंगोंग क्षेत्र के घटना के बारे में भी सुने होंगे। और दोस्तों, ये सब कुछ एक तरीके का ऐसा नीति है जो भारत के डिफेंसेस को मजबूत कर रहा है। सर्जिकल स्ट्राइक में जहां पे उरी हमले के बाद इंडियन आर्मी द्वारा घुस के उन आतंकियों को मार गिराया गया जो भारत के खिलाफ फिर से नया मंसूबे बना रहा था, वहीं पे एयर स्ट्राइक में Indian Air Force द्वारा पुलवामा हमले में शामिल हर एक आतंकी और आतंकी के लॉन्च पैडों को तबाह किया गया था। दोस्तों, इस तरीके का रणनीति से आने वाले समय में भारत के ऊपर हमले का संभावना जहां पे कम हो जाता है, वहीं पे दुश्मन के जो मनोबल है उसे भी तोड़ना आसान होता है। और दोस्तों, खाली ये एकमात्र पॉसिबल हुआ है स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल विल के वजह से। दोस्तों, इंडिया के जो ये ऑफेंसिव डिफेंस रणनीति है, माना जा रहा है कि ये आने वाले समय में भी कुछ इंटरनेशनल अलायंस के साथ मिलकर भी इंडिया आगे बढ़ा सकता है, जैसे कि क्वाड का अलायंस। खास करके Indian Ocean में और पैसिफिक ओशन में China के हरकतों को देखते हुए जिस तरीके से क्वाड का गठन किया गया है, माना जा रहा है कि ये भी ऐसा ही एक रणनीति है जिसके तहत पहले से ही अलायंस को बनाया गया है ताकि China द्वारा किसी भी हरकत करने से पहले सौ बार सोचा जाए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।